हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मानसून का सीज़न चल रहा है और ऐसे में कचौड़ी, समोसे, पकौड़े ये सब खाना सभी को बहुत पसंद होता है। तो चलिए आज बनाते हैं हम ये बहुत ही अनोखे से नाश्ते की recipe. आप चाहें इसे समोसा बोलें या कोई और नाम दें, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं और आप देख सकते हैं कि ये कितने अंदर से खस्ता बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं recipe को। पसंद आएगी तो शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो इन्हें बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले हम लगाते हैं डो। तो इसके लिए ले लिया मैंने एक छोटा कप मैदा और इसमें मैंने डाल दिया एक छोटा कप ही गेहूं का आटा। दो छोटे चम्मच मैंने इसमें सूजी ऐड की है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें। आधा चम्मच मैंने अजवाइन ली। अजवाइन को आप हमेशा हाथों पर ऐसे रगड़ कर डालें तो जो इसका पूरा फ्लेवर है वो बहुत अच्छे से आएगा। अब पहले सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को आपस में मिक्स कर दें। अब इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वन फोर्थ कप के करीब घी का। ये थोड़ा मेल्टेड घी था मेरे पास, अच्छे से मिक्स कर दें। आपके पास घी अवेलेबल ना हो तो आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले सारे घी को इसमें मोयन की तरह लगा लें आटे में। मतलब दो कप हमारा ये आटा हो चुका था तो इसमें ये वन फोर्थ कप एकदम सफिशिएंट है। तो देखिए मैंने अच्छे से इसको मोयन की तरह लगा लिया है। आप देख सकते हैं कि अच्छे से मैं इसे मुट्ठी में बांध रही हूँ तो ये बहुत अच्छे से बन जा रहा है। और अब आप ले लें हल्का सा गुनगुना पानी। उससे क्या होगा कि जब आप आटा लगाएंगे तो जो समोसे या जो भी नाश्ता आप बना रहे हैं बहुत ही खस्ता बनकर तैयार होगा। तो बस अब आपको इसका एक टाइट सा डो लगा लेना है। तो देखिए मैंने इसका एक टाइट सा आटा लगा लिया है। अभी शुरू में आपको आटे के ऊपर ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, दस मिनट रेस्ट के लिए छोड़ दें जिससे आटा अच्छे से फूल जाएगा। तो अब स्टफिंग बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया आधा किलो उबले आलू। आलू को आप हमेशा क्या करें, जब भी कोई ऐसा नाश्ता बनाएं तो तीन से चार घंटे पहले बॉईल करके रख दें, उससे जो आलू का मिक्स है वो गीला नहीं होता। तो देखिए मैंने इन्हें हाथों से मैश कर लिया है। इस नाश्ते को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा बारीक आलू करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब मैंने गैस पर रख ली एक कढ़ाई और इसमें मैं डाल दूँगी एक बड़ा चम्मच तेल का। अब सबसे पहले मैं क्या करूँगी, ये दो से तीन बड़े चम्मच मूंगफली थी मेरे पास, मैं इनको अच्छे से रोस्ट कर लूँगी। आपके पास मटर हो तो आप फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं, लेकिन उसको अलग से फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। तो मूंगफली फ्राई हो चुकी है, इन्हें अलग निकाल लें। अब बचे हुए ऑयल में डालें एक पिंच हींग का, हींग ज़रूर डालें। एक चम्मच मैंने सौंफ डाली, आधा चम्मच जीरा, डेढ़ से दो चम्मच मैं इसमें धनिया पाउडर डालूंगी, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और दो से तीन कटे हुई हरी मिर्चें। अब सारे मसालों को बस कुछ सेकंड्स आप भूनें। इसके बाद आप इसमें डाल दें कुछ किशमिश, जिससे खट्टा मीठा जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा, और एक चम्मच कश्मीरी मिर्ची का पाउडर। अब इसको भी बस कुछ सेकंड्स भूनें और भूनने के बाद आपको ज़्यादा देर इसको नहीं भूनना है, वरना मसाले जल जाएंगे। और फिर जैसे ही मसाला भुने आप इसमें डाल दें बिल्कुल वन फोर छोटा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा स्टफिंग का और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आएगा। और उसके बाद जो बॉयल और मैश किए हुए आलू थे वो इसमें डाल दें।
आपने देखा होगा कि आप मार्केट से कभी भी समोसा वगैरह लाते हैं तो जो उसकी स्टफिंग है अंदर वाली, उसका कलर थोड़ा सा ब्लैकपन पे होता है। तो मतलब देखने में ऐसा लगता है जैसे कितने ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल हुआ है, लेकिन वो काली मिर्ची की वजह से होता है। तो काली मिर्ची का पाउडर आप ज़रूर डालें। तो देखिए मैंने सारे मसाले को अच्छे से भून लिया है। भूनने से क्या होगा, एक तो सारे मसालों का फ्लेवर इसमें आ जाएगा, साथ ही मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा। अब मैंने डाल दिया एक छोटा चम्मच चाट का मसाला और आधा चम्मच गरम मसाले की, और सबसे लास्ट में डाला मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, क्योंकि नमक हमने अभी तक नहीं डाला था। और बस सारे को अच्छे से कर लें मिक्स। देखिए काफ़ी अच्छे से जो हमारी स्टफिंग है वो भुनकर तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कि ना बिल्कुल भी मॉइस्चर है इसमें, बहुत ही अच्छी स्टफिंग जो है हमारी बनकर रेडी हुई है। तो जब लगे कि ये काफ़ी अच्छे से भुन चुकी है, तीन से चार मिनट आप इसे ज़रूर भूनें। तो अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और ऊपर से जो हमने फ्राई की हुई मूंगफलियाँ थी वो डाल दें और ढेर सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दें। तो हमारी स्टफिंग भी तैयार हो चुकी है और इसे अब पूरी तरह पहले ठंडा हो जाने दें। ठंडा होने के बाद ही आप अपने नाश्ते में इसको भरेंगे। तो स्टफिंग भी तैयार हो गई है। अब मैंने ले लिया एक बड़ा चम्मच मैदा और उसमें मैं थोड़ा सा पानी डालकर एक स्लरी जैसी बना लूँगी, मतलब जैसे गाढ़ा सा पेस्ट होता है बिल्कुल वैसा ही। इससे क्या होगा, जब हम इनको चिपकाएंगे तो ये बिल्कुल भी फ्राई करते समय नहीं खुलेंगे। तो देखिए बस एक इसका इस तरीके से मैंने एक पेस्ट बना लिया है। अब इसे भी आप साइड में कर दें। तो करीब पंद्रह मिनट हो चुकी थी और हमारा आटा भी अच्छे से फूल चुका है। तो अब आप आटे को हाथों से पहले अच्छे से मसल लें। देखिए आप देख सकते हैं हमारा आटा ना तो बहुत एक्सट्रीमली टाइट है और ना ही बिल्कुल लूज़, मतलब एकदम परफेक्ट सा आटा हमारा लगकर तैयार हुआ है। और बस अब आप क्या करें, सबसे पहले इसमें से दो से तीन बड़ी-बड़ी पेड़ियाँ बना लें, मतलब हम इसको एक बड़ी सी चपाती के रूप में बेलने वाले हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने एक बड़ी सी लोई इसकी निकाल ली है, मतलब इतने आटे में से आपकी करीब तीन से चार लोइयाँ बनकर रेडी हो जाएंगी। तो देखिए मैंने इसकी काफ़ी बड़ी लोई बना ली है। और अब मैंने क्या किया, प्लेटफॉर्म पर ही इसको रख लिया क्योंकि काफ़ी बड़ा हमें इसको बेलना है। इससे क्या होगा, आप एक ही बार में कई सारे समोसों को बनाकर रेडी कर लेंगे, आपको बार-बार छोटे-छोटे पीसेस बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब इसे अच्छे से बड़ा बेल लें आप, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है आपको, ना बहुत ज़्यादा मोटा रखना है। बस जैसे हम चपाती बनाते हैं उससे थोड़ा सा मोटा आप इसको रखें। तो देखिए मैंने इसको मीडियम साइज़ में बेल लिया है, आप देख सकते हैं। और कोशिश रखें कि आप इसे थोड़ी सी स्क्वायर फॉर्म में ही बेलें। तो देखिए हमने बड़ा सा बेल लिया। अब किनारे से हम इसे स्क्वायर फॉर्म में इस तरीके से कट कर लेंगे, जिससे जब हम नाश्ते को बनाएंगे तो हमारे जो सारे नाश्ते हैं वो बहुत ही अच्छे और इक्वल बनकर तैयार होंगे। तो मैंने साइड से पहले एक्स्ट्रा आटे को हटा दिया है।
और उसके बाद अब हम इसके चार या छः, अगर आप ज़्यादा छोटे बनाना चाहते हैं तो छः पीसेस कर लें। इस तरह मैंने चार पीसेस कर लिए हैं और अब थोड़ी थोड़ी सी जो स्टफिंग थी हमारी उसको हम इनमें इस तरीके से रख लेंगे। इससे क्या होगा कि एक बार में ही हमारे चार समोसे बनकर ये रेडी हो जाएंगे। तो देखिए स्टफिंग को आपको बहुत ज़्यादा एक्सेस नहीं डालना है। तो देखिए हमने स्टफिंग को अच्छे से रख लिया है और अब आप जो हमने वो पेस्ट बनाया था उसको इस तरीके से ब्रश या उंगली की सहायता से आप लगा दें किनारों पर, जिससे हम इसे फोल्ड करेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से चिपक जाएंगे और बिल्कुल भी फ्राई करते समय खुलेंगे नहीं। तो देखिए मैंने चारों तरफ से इसको पेस्ट को लगा लिया है और बस अब आपको सावधानी से इस तरीके से उठाना है दोनों सिरों को पकड़ते हुए। पहले दोनों सिरों को मिला दें, अब अपोजिट साइड के जो सिरे थे उनको मिला दें और फिर जो साइड के जॉइंट्स थे उनको इस तरीके से आप हाथों से दबा दबा कर एकदम बंद कर दें। बंद अच्छे से करें जिससे ये फ्राई करते समय खुले नहीं। और बस इस तरीके से आप अपने सारे समोसों को बना लें और 10 मिनट इन्हें छोड़ दें। अब मैंने ऑयल को गर्म कर लिया था तो इसको बिल्कुल मीडियम से हॉट ऑयल में हमें इन्हें फ्राई करना है। बिल्कुल भी हाई फ्लेम नहीं करनी और ना ही बहुत ज़्यादा तेल गर्म करना है। तो मैंने तेल को हल्का ही गर्म किया था और बस इसमें एक बैच में जितने पीसेस आपके आ जाएँ आप उतने आराम से डाल दें और डालने के बाद तीन चार मिनट इन्हें छोड़ दें। तीन चार मिनट के बाद जब लगे कि ये टर्न होने लायक हो गए हैं तो इन्हें इस तरीके से अलटते पलटते हुए आपको बिल्कुल क्रिस्पी और गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। अगर गलती से कोई पीस कहीं से थोड़ा बहुत खुल भी जाए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इसकी स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगी। तो देखिए जब ये अच्छे से गोल्डन हो जाए, काफ़ी क्रिस्पी नज़र आने लगे तो बस अब इन्हें निकाल लें। तो लीजिए दोस्तों, हमारे टेस्टी से समोसे कहें या जो भी आप नाम दें, ये नाश्ता बनकर तैयार है। मैंने इसे सर्व किया है हरे धनिए की चटनी के साथ और इमली की चटनी के साथ। और आप देख सकते हैं कि ये कितने क्रिस्पी हमारे जो समोसे हैं वो बनकर तैयार हुए हैं। तो अगर आपको recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर लाइक और ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो एक बार आप भी ज़रूर इस क्रिस्पी और टेस्टी से नाश्ते को ट्राई करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।